आपको कैसा लगे जब ये पता चले कि जिस Bollywood में कुछ ऐसे लोग हैं जो देश विरोधी कंटेंट्स वाली फिल्में बनाते हैं, ड्रग्स लेते हैं, हिंदू धर्म को अपमान करने वाले बयान देते हैं, लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी हैं जो सचमुच Bollywood को बचाना चाहते हैं, जो ये भी मानते हैं कि Bollywood में हैं कुछ ऐसे लोग जिनके कारण आज Bollywood को ये सब कुछ झेलना पड़ रहा है, जिनके कारण आज रोज ट्विटर पर हैशटैग बॉयकॉट Bollywood ट्रेंड कर रहा है। ऐसे ही Bollywood के कुछ एक्टर्स, डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स ने उत्तर प्रदेश के सीएम Yogi Adityanath से न केवल उत्तर प्रदेश की फिल्म सिटी पर बात की, बल्कि Bollywood को बचाने की फरियाद भी कर डाली। ये तो हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में फिल्म सिटी बनाए जाने की शुरुआत हो चुकी है, जिसके लिए गवर्नमेंट ने लैंड भी एक्वायर कर लिया है। लेकिन केवल फिल्म सिटी खोल देने से कुछ नहीं होना है, उसके लिए ज़रूरी है लोगों का आकर्षण, और लोगों के आकर्षण के लिए ज़रूरी है वहां पर बड़े फिल्म मेकर्स, प्रोड्यूसर्स और एक्टर्स का आवागमन। Yogi Adityanath ने इस फिल्म सिटी को शुरू करने से पहले इसके ग्रोथ के लिए, इसको सपोर्ट करने के लिए मुंबई के फिल्म डिपार्टमेंट के कुछ लोगों से मिले, जिनमें जैकी भगनानी और बोनी कपूर जैसे निर्माता निर्देशक थे, तो वहीं सुनील शेट्टी, जैकी श्रॉफ और राजपाल यादव जैसे कलाकार भी शामिल थे। सुनील शेट्टी ने इस मौके पर Yogi Adityanath से कहा कि वो Bollywood पर लगे कलंक को धोना चाहते हैं। आज जिस प्रकार से देश भर में Bollywood को लेकर एक नेगेटिविटी फैली हुई है, उसे धोने की ज़रूरत है। Bollywood में सब एक जैसे नहीं होते, हम लोग रात दिन ड्रग्स नहीं लेते, हमने भी बॉर्डर जैसी फिल्में बनाई हैं।
ये एक हैशटैग जो चल रहा है, हैशटैग बॉयकॉट Bollywood, आपके कहने से ही ये रुक भी सकता है।
सुनील शेट्टी ने कहा कि ये हैशटैग बॉयकॉट Bollywood आपके कहने से रुक सकता है। उनका कहना था कि रोटन एप्पल यानी एक आध एक्सेप्शन तो हर जगह होते हैं, लेकिन उसके कारण आप हम सबको एक जैसा नहीं कह सकते।
हमारे बीच एक रॉटन एप्पल तो कहीं भी होता ही है, लेकिन उसमें हम सबको आप लोग नहीं गिन सकते कि हम सब ऐसे हैं।
सुनील शेट्टी के इस बयान से ये तो साफ हो गया है कि Bollywood के बहुत से कलाकार भी ये मानते हैं कि ये जो बॉयकॉट का सिलसिला शुरू हुआ है, इसमें गलती कहीं ना कहीं फिल्म इंडस्ट्री के कुछ लोगों की भी है, और एक्चुअली में इसी गलती का एहसास दिलाना जरूरी था। ऑफ कोर्स पूरा Bollywood खराब नहीं है, लेकिन इस बॉयकॉट की चपेट में पूरा Bollywood इसलिए आता है क्योंकि बाकी के जो अच्छे कलाकार हैं या वो लोग जो मानते हैं कि Bollywood में गलत हो रहा है, गलत कंटेंट पर फिल्में बन रही हैं, वो चुप रहते हैं। अगर वो इन कुछ गंदी मछलियों के खिलाफ बात करते या उन्हें पानी से बाहर निकालने की बात करते तो पूरे Bollywood के बहिष्कार की बात कभी नहीं उठती। सुनील शेट्टी का इस तरह थोड़ा ही सही बट खुलकर बोलना एक अच्छा संकेत है कि अब Bollywood के बाकी लोग भी Bollywood में गंदगी बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि वल्गैरिटी, सैनिकों का अपमान, देश विरोधी सीन्स और हिंदू भगवानों का मजाक बनाना बंद होना ही चाहिए, तभी जाकर इंडस्ट्री के पॉजिटिव एक्टर्स को एक नज़र से देखा जाना बंद होगा। सुनील शेट्टी ने सीधे सीधे Yogi Adityanath से Bollywood को बचाने की मांग की और इवन इस बारे में प्रधानमंत्री से भी बात करने के लिए कहा।
तो कहीं ना कहीं Bollywood इंडस्ट्री घुटनों पर तो है, या एटलीस्ट उन्हें एहसास हो रहा है कि इस इंडस्ट्री में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। इसी बीच जैकी श्रॉफ ने भी योगी जी से बात की और उन्हें घर पर खाने के लिए आमंत्रित किया। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी बताया कि उनके घर में सब योगी जी को बहुत पसंद करते हैं। तो इस तरह के संवाद होते रहने चाहिए जिससे एक्चुअली पता चल सके कि Bollywood क्या पूरी तरह सेक्युलरिज्म और लेफ्टिस्ट की बेड़ियों में जकड़ा जा चुका है, या वहां भी वो लोग हैं जो Bollywood की गलत चीजों का समर्थन नहीं करते। योगी जी द्वारा मुंबई फिल्म फ्रेटर्निटी के साथ ये संवाद उत्तर प्रदेश में बन रही फिल्म सिटी को बेहतर बनाने में सहायक रहेगा। उत्तर प्रदेश में फिल्म सिटी बनाने से निश्चित तौर पर यहाँ जिन फिल्मों का निर्माण होगा वो फिल्म इंडस्ट्री को एक नए तरह के सिनेमा से अवगत कराएगा, जहां अपनी संस्कृति, अपनी जड़ों को खत्म किए बिना, उन्हें काटे बिना भी एक अच्छी कहानी दिखाने की परंपरा शुरू हो सके। यहाँ बनने वाली फिल्मों में न भगवा का अपमान होगा, न हिंदू देवी देवताओं पर कटाक्ष किया जाएगा, न हमारे सैनिकों का अपमान किया जाएगा। आप पूरी दुनिया का सिनेमा उठा के देख लीजिए, चाहे वो चाइनीज मूवी हो, कोरियन मूवीज हो, जापानीज मूवीज हो या रशियन हो, हर देश की फिल्म इंडस्ट्री अपनी फिल्मों के माध्यम से अपने कल्चर को दिखाने का काम जरूर करते हैं। वहां की फिल्मों का थीम कुछ भी हो, लेकिन हीरो की वेशभूषा, उनकी लैंग्वेज आदि से वो अपने देश की परंपरा, सभ्यता, पहनावे इत्यादि को पूरी दुनिया में प्रमोट करते हैं। लेकिन हमारे देश में बिकनीज पहनकर गाने बनाए जाने को कूल माना जाता है। धोती कुर्ता जो हमारी असल पोशाक है, उसे फिल्मों में पहनाना तो दूर, यहाँ लेस्बियन, होमोसेक्सुअल को फिल्म में दिखाकर पश्चिमी देशों में चल रहे लेफ्टिस्ट के षड्यंत्रों को पुख्ता किया जाता है, जबकि भारत देश में कहानियों की कमी नहीं है। यदि इतिहास उठाकर देखा जाए तो यहाँ कहानियों का संग्रह है। कई सौ साल तक आप फिल्में बनाते रहिए, कहानियां खत्म नहीं होंगी। लेकिन भारत देश की ही फिल्म इंडस्ट्री ऐसी है जिन्हें अपनी पहचान दिखाने में शर्म आती है। तो निश्चित तौर पर जब योगी जी जैसे शासक के नेतृत्व में फिल्म सिटी बनेगी तो फिल्मों में शायद कुछ ऐसा देखने को मिलना शुरू हो जो देश का गौरव दिखाए, यहाँ के कल्चर को दिखाए। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? क्या सचमुच उत्तर प्रदेश फिल्म इंडस्ट्री से फिल्म में बदलाव आएगा या नहीं? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।